उत्तर प्रदेश के फतेहपुर जिले में लव जिहाद और जबरन धर्मांतरण का एक और चौंकाने वाला मामला सामने आया है, जिसने पूरे इलाके में सनसनी फैला दी है। दरअसल दिल्ली में रहने वाली एक युवती ने फतेहपुर में एक मुस्लिम युवक पर खुद को हिंदू बताकर उसे धोखे में फंसाने, अपहरण करने और जबरन धर्म परिवर्तन कराने का आरोप लगाया है। पीड़िता गायत्री पाल ने पुलिस को दी शिकायत में इस भयावह घटना का पूरा विवरण बताया। आपको बता दें कि चार साल पहले गायत्री पाल अपने माता पिता के साथ दिल्ली में रहती थी। तभी एक युवक जिसने अपना नाम राजपाल बताया, उससे दोस्ती की और धीरे धीरे शादी के लिए दबाव बनाना शुरू कर दिया। गायत्री ने बताया कि युवक ने खुद को हिंदू स्वजातीय बताते हुए झांसा दिया और बार बार शादी के लिए धमकियां देने लगा। जब उसने शादी से इनकार किया तो युवक ने उसे जान से मारने की और खुद आत्महत्या करने की धमकी दी। फिलहाल पीड़िता ने फतेहपुर के सदर कोतवाली पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है और सादाब के साथ साथ उसके परिवार के सभी सदस्यों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है। उसने यह भी कहा कि उसके और उसके बच्चों की जान को खतरा है। अगर उसे या उसके परिवार को कुछ होता है तो इसके लिए सादाब और उसके परिवार के लोग जिम्मेदार होंगे।
जी, हम रहने वाले बदायूँ के हैं। मेरे माँ बाप और मैं दिल्ली में कमाने खाने आई थी। तो का नाम है, ये राज है, राजा नाम बता के कि हम राजा पाल हैं। शादी का दावा दे के मुझे ये फतेहपुर ले आया। जब फतेहपुर ले आया तो इसने मुझे कैदी बना के रखा। मारता कूटता था, कहता था किसी से बोलोगी, संबंध बनाओगी तो का नाम है, हम काट के मार के फेंक देंगे। तो मैं हिंदू संगठन में जब पढ़े अभी मतलब फ़िलहाल एक दो दिन हुए तो फिर पता चला इन लोग से पूरी कहानी बताया है। जब हिंदू संगठन में पढ़े से पूरी कहानी बताया है तो फिर हम यहाँ यहाँ तक आ पाए।
अच्छा, किस तरीके से प्रताड़ित करता था, क्या कुछ खाने पीने को देता था?
हाँ गोश्त खाना बड़े बड़े का गाय का गोश्त खाओ, जब नहीं खाती थी तो सब लोग उसे मरवाता था, पिटवाता था। भाई लोग थे, खाला, इसकी अम्मी बहन सब बाल पकड़ पकड़ के मारा करती थी। और कहते ज़बरदस्ती नमाज़ पढ़ो, ज़बरदस्ती नमाज़।
बच्चे भी हैं आपके?
हाँ दो बच्चे हैं, एक लड़का एक लड़की। और लड़की की कहते हैं मुसलमानी कराएंगे और तुझे और तेरी बिटिया को काट के रातों रात ट्रेन की पटरी पर फेंक देंगे, किसी को खबर नहीं होगी।
इस मामले में बजरंग दल जिला के सह संयोजक धर्मेंद्र सिंह का क्या कुछ कहना है, सुनिए।
मामला है, देखिए, एक हिंदू परिवार की बच्ची है, गायत्री नाम है, और उसने किसी लड़के ने, आबू नगर का रहने वाला है, तो जानकारी में आया कि इसने गुमराह करके हिंदू बन करके इनको एक साल तक गुमराह किया। जब बच्चा पैदा हो गया तब अपने घर ले आया इनको, गांव किराए से, मतलब दिल्ली से शहर ले आया फतेहपुर, और किराए से रहने लगा। अब किरा अब जब इनको बताया बच्चे का इसने खतना उतना करने का जिक्र किया और मुस्लिम रीति रिवाज से अपना जो है निकाह की बात की, तो इसको पता चला तो इसने मना कर दिया कि हम हिंदू ही हैं, हिंदू रहेंगे, आप हमने को गुमराह किए हो। जब हम लोगों के पास जानकारी आई, मैं बजरंग दल का जिला सह संयोजक हूँ, जब जानकारी आई हम लोगों के पास तो हम लोगों ने कोतवाली में आ करके उसके खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। इंस्पेक्टर साहब से बात हुई है, उसके खिलाफ मुकदमा होगा और जो गुमराह किया है और इसका शोषण किया, दो बच्चे पैदा किया, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी और वो जेल जाएगा।